Botany The Burning Desire लेके आया है आप सबके लिए MSc Botany entrance mock test series 2023। अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं या करना चाहते हैं DU, BHU या हैदराबाद लाइक यूनिवर्सिटी के लिए MSc Botany entrance के लिए, तो आप ये हमारा टेस्ट ईजिली ज्वाइन कर सकते हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए आपको करना क्या है, अगर आप वन मंथ का टेस्ट ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पे वन मंथ में हर संडे को एक टेस्ट होगा हंड्रेड क्वेश्चन का, और इस टेस्ट के कंप्लीशन के बाद आपको तुरंत pdf प्रोवाइड किया जाएगा और वीडियो सोल्यूशन दिया जाएगा। तो एक महीने का ज्वाइन करेंगे तो आपको हंड्रेड रुपये पे करना है, थ्री मंथ के लिए टू एट्टी एंड सिक्स मंथ के लिए फाइव फिफ्टी पे करना है। आपको करना क्या है, फ़ी पेमेंट करके आपको screenshot लेना है, गूगल फॉर्म भरना है और आपके डिटेल्स जो भी वहाँ पे मांगे गए हैं इजली डिटेल्स दे के सबमिट कर देना है। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन है इस टेस्ट के रिगार्डिंग, कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ये हमारा नंबर दिया गया है जहाँ जहाँ पे आपको फ़ी पेमेंट करना है। इसी पे आप फ़ी पेमेंट आप Google pay, paytm या phone पे किसी भी मीडियम से कर सकते हैं। ओके, करने के बाद अगर कोई डाउट है तो हमसे पूछ।
Hello dear student, welcome once again on my YouTube channel. तो उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे और ठीक होंगे और अपनी पढ़ाई लिखाई सब तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज आए हैं हम, जो Mock Test हुआ था हमारा Botany Basics Mock Test 1, ठीक है, जो कि एकदम फ्री था, उसका 100 क्वेश्चन लेके आए हैं। हम डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि राइट आंसर क्या होगा और प्रॉपर एक्सप्लेनेशन क्या होगा। ओके, तो चलिए पहला क्वेश्चन है, a single anticodon can recognize more than one codon of mRNA, this phenomena is termed as। तो एंटीकोडॉन कहाँ पे होता है, टीआरएनए में होता है। तो टीआरएनए डिफरेंट डिफरेंट अमीनो एसिड को लेके आता है बाइंड करके, अगर वो पहचानेगा तभी लेके आएगा। तो ये किस तरह होता है कि वहाँ पे वोबल हाइपोथेसिस, यानी कि जो लास्ट बेस पेयर होता है वो चेंज करने पे भी अमीनो एसिड को वो सेम ही अमीनो एसिड को कोड करता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, वोबल हाइपोथेसिस बोलते हैं। क्रिक ने दिया था इसे, तो डी ऑप्शन इसका सही होगा। रिजमांड एंड लैंग इफेक्ट क्या होता है, साइटोकाइनिन में देखा जाता है कि किसी भी लीफ को या किसी भी, अ, प्लांट पार्ट को साइटोकाइनिन की मीडियम में अगर, अ, डिप करके रखा जाता है तो उसमें क्या होता है, सेनेसेंस नहीं होता है। जीन फ्लो हाइपोथेसिस आप पढ़ेंगे तो one place to another place, one, one generation to another generation में जीन का फ्लो होता है, जीन जाता है तो उसे जीन फ्लो हाइपोथेसिस। और टेम्पलेट हाइपोथेसिस डीएनए से कैसे एमआरएनए बन रहा है वो सब है। तो वोबल हाइपोथेसिस इसका राइट आंसर होगा। दूसरा क्वेश्चन है एंथ्रेजॉइड ऑफ रिसिया आर. तो एंथ्रेजॉइड जो होता है मेल गैमेट होता है, ठीक है, फर्टिलाइजेशन करता है। तो रिसिया का जो एंथ्रेजॉइड होता है वो क्या होता है, बाइफ्लैजिलेट होता है। मोनोफ्लैजिलेट कुछ कुछ एल्गी लाइक द ट्राइकोर्मस ऐसे करके है, उसमें होता है मोनोफ्लैजिलेट। क्वाड्रीफ्लैजिलेट जैसे आप बात करें तो ओडोगोनियम हो गया क्वाड्रीफ्लैजिलेट। मल्टीफ्लैजिलेट आपको वाउशेरिया में देखने को मिलेगा। तो ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए, आप सबके एग्जाम में पूछी जाएंगी। ओके, तो याद रखेंगे। The first seed plant appear during, तो देखिए बहुत जगह कन्फ्यूजन होता है, लाइक द कार्बोनिफेरस भी बोलते हैं लाइक लोग, तो लेकिन डियोनियन है। आप यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं कि फॉसिल प्लांट इल्किसनिया जो था आपका पॉलीमार्फा, वो सीड फर्न था डियोनियन पीरियड में 400 मिलियन ईयर एगो देखा गया था। तो Devonian is the right answer according to me and according to some website, and also here is a lots of website where the answer is mentioned.
to Carboniferous, लेकिन आप क्या लगाएंगे, डिवोनियन ही लगाएंगे, ओके, क्योंकि डिवोनियन पहले है। The next question is ruminant endosperm is present in which family. ठीक है, आप इंडोस्पर्म क्या होता है आपका पता है, प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस जो कि ट्रिप्लॉइड होता है एंजियोस्पर्म में, हैप्लॉइड होता है आपका, आपका किस में होता है, जिम्नोस्पर्म में हैप्लॉइड होता है। तो रूमिनेंट का मतलब होता है कि इसमें क्या होता है ना कि रीज एंड फरो देखा जाता है। जैसे सुपारी आप देखेंगे तो उसमें लाइन लाइन दिख-, देखने को मिलता है ना, ridge and furrow like structure, तो एनोनोसी में मिल-, देखने को मिलेगा रूमिनेंट इंडोस्पर्म। ठीक है, हेलोबियल ये सब टाइप आप पढ़ेंगे। आगे हम बात करेंगे porins are not present in, porins like the जो मेम्ब्रेन होता है, मेम्ब्रेन में पोर होता है to the pass of the molecule, okay. तो प्लास्टिड हो गया, बैक्टीरिया हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया में वो पोरिन्स प्रोटीन पाए जाते हैं जो कि मूवमेंट ऑफ द मॉलिक्यूल में हेल्प करते हैं। लाइक गोल्जी कॉम्प्लेक्स में कोई भी पोरिन्स नहीं मिलते हैं, okay. Agar agar is extracted from, तो एगार एगार एक कोलाइड है जिसका हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में यूज करते हैं और आपको आइसोलेट करना है तो red algae like Gracilaria, Gelidium, Gymnodium, ठीक है, ये तीन चार एल्गी और होंगे, तो इससे आइसोलेट किया जाता है, ओके। देखिए यहाँ पे जिजार्डिना भी है, तो आप फिर okay. What is the genophore? Genophore is the genetic material of the prokaryote like the bacteria. तो जीनोफोर जो होता है, डीएनए जो होता है सर्कुलर वाला, उसे ही हम जीनोफोर बोलते हैं, ठीक है। जीनोफोर में सिर्फ डीएनए होता है, आरएनए और प्रोटीन इंक्लूड नहीं करेंगे उसमें, okay. Coffee plant belong to the family, तो कॉफ़ी प्लांट जैसे जिसमें जिस फैमिली से कदम बिलोंग करता है, रूबिएसी फैमिली, तो कॉफ़ी कहाँ से बिलोंग करता है, रूबिएसी फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है। थिएसी से कौन है, थिया साइनेंसिस चाय बिलोंग करता है। मालवेसी से सू फ्लावर है, सोलेनेसी आपको पता ही है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Monothecous anther and monoadelphous stamen are the characteristic feature of, तो देखिए आपका जो कॉमनली एंजियोस्पर्म में जो आपका एंथर होता है मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, वो डाइथेकस होता है एंड टेट्रास्पोरेंजिएट कंडीशन होता है। लेकिन मालवेसी में मोनोथेकस, ठीक है, बाइस्पोरेंजिएट एंड मोनोएडल्फस। मोनोएडल्फस का मतलब होता है कि जो स्टेमेन होता है ना, सब एक दूसरे आपस में यूनाइट करके एक कॉमन बना लेते हैं और स्टेमिनल ट्यूब का फॉर्म कर लेते हैं, ठीक है। तो मालवेसी का यह फीचर है मोनोथेकस या मोनोएडल्फस, आप याद कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है the arrangement in which flagella are distributed all around the body. तो बैक्टीरिया का आप क्लासिफिकेशन देखेंगे, मोनोथेकस, ठीक है, पेरीट्रा सॉरी मोनोट्राइकस, पेरीट्राइकस, एम्फीट्राइकस, लोफोट्राइकस। तो फ्लैजेला कैसे कैसे उसमें है उसके आधार पर बैक्टीरिया क्लासिफिकेशन किया गया। लाइक द आप एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस को देखेंगे या एस्केरिया कोलाई को देखेंगे तो इस बैक्टीरिया पे जो फ्लैजेला होता है ना, ऑल अराउंड द बॉडी होता है, तो इसे हम पेरीट्राइकस बैक्टीरिया बोलते हैं, okay.
एम्फीट्राइकस में जैसे नाइट्रोसोमोनास हो गया, दोनों साइड फ्लैजेला रहेगा। मोनोट्राइकस में जेंथोमोनास हो गया, ठीक है, लोफोट्राइकस बंच ऑफ फ्लैजेला रहेगा, ठीक है, ओके। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं। Which are the following is achiral amino acid. तो ए कायरल का मतलब होता है कि जो सेंट्रल आपका कार्बन रहे, कार्बन से चार डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप जुड़े रहे हैं, ठीक है, चार different different, like the glycine का सबसे सिंपलेस्ट स्ट्रक्चर है, उस पर आपका क्या क्या जुड़ा है, आर ग्रुप में आपका क्या है, सी एस थ्री है, ठीक है, वहाँ सी डबल ओ एच है, मेथिल है, फिर हाइड्रोजन है, तो चार अलग अलग हो गए ना, तो वो ए कायरल है और सिंपलेस्ट अमीनो एसिड है, याद रखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। Which of the following is free floating rootless fern. तो देखिए फ्री फ्लोटिंग रूटलेस फर्न जो आपका है वो साल्विनिया है, ये आपको याद करना पड़ेगा। एजोला जो है नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करता है, स्फैग्नम जो है, अ, कोई भी, अ, एज प्लांट प्लांट को जैसे वाटर एब्जॉर्बिंग की तरह मटेरियल की तरह काम करता है, तो आप देख लेंगे। Cellular organelle involve in the regulation of calcium level in a cell. Okay, तो कैल्शियम का रेगुलेशन जैसे कि कौन सा ऐसा सेल ऑर्गेनेल है जो कैल्शियम को स्टोर करके रखता है, जब ज़रूरत पल-, पड़ती है तो कैल्शियम को रिलीज करता है, तो ये है आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। आप सिग्नलिंग ये सब आगे पढ़ेंगे तो देखेंगे वहाँ पे होता है। माइटोकॉन्ड्रिया में होता है स्टोर साइटोक्रोम सी। ओके, तो आप सब देख लेंगे, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी लिखा हुआ है। In allopatric speciation the initial barrier to gene flow is, तो एलोपैट्रिक, सिम्पैट्रिक, पेरीपैट्रिक, पैरापैट्रिक, ठीक है, ये सब आप स्पीशिएशन के टाइप है। स्पीशिएशन का मतलब होता है फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्पीसीज। तो एलोपैट्रिक में क्या होता है कि वहाँ पे जियोग्राफिकल बैरियर आ जाता है, तो उसके वजह से स्पीशिएशन। सिम्पैट्रिक में कोई भी जियोग्राफिकल बैरियर नहीं होता। पेरीपैट्रिक, पैरापैट्रिक, आगे जब हम मैं डिटेल में आपको पढ़ाऊँगा तो ये सारी चीज़ें मैं आपको वीडियो बना के सेपरेट से लाइक द स्पीशिएशन का एक्सप्लेन कर दूंगा। ओके, चलिए आगे चलते हैं। अ, यह है is a globular protein six kilo dalton consisting 51 amino acid arranged in a two polypeptide chain held together by disulfide bridge. तो कौन सा है जिसमें 51 अमीनो एसिड होता है? एक में 30 होता है, दूसरे में 21 होता है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, लाइक दैट. इंसुलिन इसका राइट आंसर है। इंसुलिन कहाँ से हो-, सिक्रीट होता है आप सबको पता है, पैंक्रियाज से। कौन से सेल से? बीटा सेल से, Langerhans, beta cells of Langerhans, याद कर लेंगे आप। Okay, agar agar is obtained from question, ये रिपीट हुआ है, जिलीडियम मैंने बता रखा है। Okay, for origin of plant body and pteridophyte telome theory was propose by. तो टीलियम थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है टेरिडोफाइटा में से, ठीक है। टीलोम थ्योरी हो गया, वैस्कुलर बंडल्स हो गए लाइक, तो टीलोम थ्योरी जिमरमैन ने दिया था, उन्होंने बताया था कि कैसे कैसे प्लांट इवॉल्यूशन हुआ in the pteridophyte. Okay, cell wall of deuteromycetes contain, तो ड्यूट्रोमाइसिटीज इज ए फंजाई जहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है, ठीक है, डस्टबिन अब फंगल किंगडम भी बोलते हैं। तो यहाँ पे काइटिन ग्लूकोन होता है, काइटिन का फंजाई का सेल वाल होता ही है, तो ऐसे ही आप देख लेंगे, और किसी में तो काइटिन है नहीं तो काइटिन ही होगा।
अगला क्वेश्चन है, a tissue with spiral thickening in the cell wall capable of absorbing water from air is known as. तो ऐसा कौन सा टिश्यू है जो एयर से वाटर एब्जॉर्ब कर सकता है? तो आर्किड आप पढ़े होंगे, आर्किड is a epiphyte जो कि दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो करता है, ठीक है, दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो कर रहा है लेकिन जो मॉइस्ट एब्जॉर्बेशन ले रहा है, ठीक है, मॉइस्चर वाटर वो इन्वायरमेंट से ले रहा है वेलामेन टिश्यू से। ओके,
अगला क्वेश्चन है, elater are present in the sporangium of. तो ब्रायोफाइटा का आप अगर स्पोरोफाइट देखेंगे तो वहाँ पे मार्केंसिया के अंदर क्या होता है, उसके स्पोरोफाइट के अंदर इलेटर होता है, वो हाइग्रोस्कोपिक इन नेचर होता है और उसके पास स्पाइरल थिकनिंग भी होता है, ठीक है। तो वो क्या करता है, वाटर को एब्जॉर्ब करके स्वेल अप होता है और स्पोरोफाइट को ब्रस्ट करता है जिससे स्पोर रिलीज होते हैं। तो इलेटर कहाँ पे होता है, मार्केंसिया में होता है। ओके, रिसिया में इलेटर एब्सेंट होता है, रिसिया का स्पोरोफाइट डेथ एंड डीके होता है तब स्पोर रिलीज होते हैं। ओके, मार्केंसिया में इलेटर होता है और एंथोसिरास में स्यूडोलेटर होता है। स्फेग्नम में जो होता है कालूमेला हेल्प करता है, तो याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, coir of commerce is obtained from. तो क्वार कहाँ से ऑब्टेंड होता है, मीजोकार्प पार्ट, जो नारियल होता है ना, तो नारियल को जब हम लाते हैं कहीं चढ़ावा वढ़ावा चढ़ाने के लिए तो ऊपर का जो रेशेदार स्ट्रक्चर होता है, लाइक अगर आप हरा पान नारियल लेते हैं जहाँ का पानी पीते हैं, तो जो हरा हरा पार्ट ऊपर का रहता है वो ईपी कार्प होता है, ठीक है। और जो वो रेशे वाला होता है रेड कलर का, थोड़ा सा ब्राउनिश कलर का, वो आपका मीजोकार्प होता है। तो उसी से हम क्वार निकालते हैं। ओके, तो इसका राइट आंसर होगा ये सी। अगला क्वेश्चन है, higher auxin to cytokinin ratio in cultured callus tissue from tobacco stimulate. तो ऑक्सिन ज़्यादा है, साइटोकाइनिन कम है, तो आज सात, तो आज सात है, ट्रिक है। अगर ऑक्सिन ज़्यादा रहेगा तो जड़ बनेगा यानी रूट का फॉर्मेशन होगा, अगर साइटोकाइनिन ज़्यादा रहेगा तो त माने तना बनेगा। तो हायर ऑक्सिन मतलब रूट का फॉर्मेशन होगा। अगर दोनों का कंसंट्रेशन आप बराबर रख दे तो कैलस का डेवलपमेंट होगा, उसमें रूट शूट का डिफ्रेंशिएशन नहीं होगा ना। ओके, सी होगा इसका। यहाँ पे देख सकते हैं एक्सप्लेनेशन है। The fruiting bodies in Agaricus and Morchella are. तो आपको क्या करना पड़ेगा इस क्वेश्चन को लगाने के लिए, आपको ये पता होना चाहिए लाइक एगेरिकस एंड मार्केला किस ग्रुप से बिलोंग करता है फंजाई, लाइक एस्कोमाइकोटिना है कि ड्यूट्रोमाइकोटिना है। तो Agaricus is Basidiomycetes, Morchella is Ascomycetes. तो बेसिडियोमाइसिटीज यानी बेसिडियोकार्प एंड एस्कोमाइसिटीज मतलब एस्कोकार्प। ओके, समझ गए, ए होगा। अगला क्वेश्चन है, western blotting is technique for the detection of. तो आपको साउदर्न ब्लॉटिंग किस लिए होता है, डीएनए के लिए। वेस्टर्न ब्लॉटिंग किसके लिए होता है, आपका प्रोटीन के लिए। ईस्टर्न ब्लॉटिंग किस लिए होता है, आपका आरएनए के लिए, याद कर लेंगे। ओके, अगला क्वेश्चन है, the most important function of heterocyte is. तो हेटेरोसाइट जो होता है आपको ब्लू ग्रीन एल्गी में मिलता है, कुछ ब्लू ग्रीन एल्गी होते हैं लाइक लियोट्रीचिया हो गया, नास्टाक हो गया, ये वेजिटेटिव सेल ही होते हैं जो स्वेल अप हो जाते हैं और नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करते हैं ना। वो आप एक क्वेश्चन बताएंगे कि नॉर्मल सेल में जो होता है फोटो सिस्टम फर्स्ट एंड सेकेंड दोनों प्रेजेंट होता है, लेकिन हेटेरोसाइट में एक फोटो सिस्टम एब्सेंट होता है, तो वो कौन सा फोटो सिस्टम है जो हेटेरोसाइट में एब्सेंट होता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, termite digest wood with the help of enzyme secreted by the. तो टर्माइट जो होते हैं, दीमक होते हैं, वुड को डाइजेस्ट करते हैं ना, तो वो एक एंजाइम सिक्रेट करते हैं। एक्चुअली वो दीमक नहीं सिक्रेट करते, दीमक के अंदर सिम्बायोटिकली एक ट्राइकोनिम्फा नाम का बैक्टीरिया रहता है, वो सिक्रेट करता है उस एंजाइम को, तो डाइजेस्ट होता है जो प्रोटोजोआ है, सॉरी ट्राइको सिम्बायोटिक प्रोटोजोआ बैक्टीरिया। तो एक्चुअली में ये ट्राइकोनिम्फा प्रोटोजोआ है, यहाँ पे बैक्टीरिया दे दिया गया है। तो आप ट्राइकोनिम्फा याद कर लेंगे कि ट्राइकोनिम्फा ऑर्गेनिज्म वो काम करता है। आप चेक कर लेंगे एक बार कि ये प्रोटोजोआ है कि bacteria. Okay, pieces cell are thin walled are. तो पैसेज सेल जब आप पढ़ेंगे रूट का स्ट्रक्चर डाइकाट प्लांट में, तो पैसेज सेल जो होता है वो कहाँ पे होता है, आपका इंडोडर्मिस में होता है, जो हेल्प करता है apoplastic movement of water. Movement का वाटर तीन तरीके से होता है, एपोप्लास्टिक जो सेल वाल के थ्रू होता है, सिम्प्लास्टिक जो कि प्लाज्मोडेस्मेटा के थ्रू होता है, और एक होता है आपका क्या होता है एक एपोप्लास्टिक, सिम्प्लास्टिक और ट्रांसमेम्ब्रेन जो एक सेल से निकल के दूसरे सेल में, दूसरे से तीसरे सेल में होता है, ऐसे, ठीक है। After fertilization the seed coat develop from, तो सीड कोट डेवलप होता है इंटेगमेंट से, याद कर लेंगे सीड कोट कहाँ से डेवलप होता है, इंटेगमेंट से। सिंपल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है basal placentation is observed in, तो प्लेसेंटेशन आप याद कर लेंगे लाइक एक्जाइल किसमें, आलू में, सोलेनेसी, सोलेनेसी में हो गया, रूटेसी में हो गया, मालवेसी में एक्जाइल हो गया, ठीक है, सॉरी मालवेसी, हाँ मालवेसी में एक्जाइल ही होगा। और इसमें हेलियंथस किस फैमिली का है, एस्टेरेसी का है, एस्टेरेसी हो गया, पोएसी हो गया, इस सब में बेसल होता है। एलियम में भी आपका कौन सा होता है, आपका एक्जाइल ही होता है। निम्फिया में आपका सुपरफिशियल प्लेसेंटेशन, प्रीमुला में क्या होता है, फ्री सेंट्रल प्लेसेंटेशन, कैरियोफाइलेसी से है ना, तो आप सब ये चीज़ें याद कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है, if green plant cells are incubated with oxygenating label water, which are the following will become radioactive when cell exposed to light. तो सेल एक्सपोज टू लाइट होगा तो क्या होगा, वाटर ब्रेकडाउन होगा, ठीक है, वाटर ब्रेकडाउन होगा, ऑक्सीजन निकलेगा, सिंपल से ऑक्सीजन ही रेडियो लेवल होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, in eukaryotic cell cycle nuclear DNA synthesis occur during. तो देखिए जीवन फेज में प्रोटीन सिंथेसिस हो गया, डीएनए पॉलीमरेज वन का सिंथेसिस हो गया, ये जीवन फेज में हो गया, ठीक है। जो भी प्रोटीन चाहिए, डीएनए पॉलीमरेज चाहिए, जीवन फेज। एस फेज में हिस्टोन प्रोटीन का सिंथेसिस हो गया, सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन हो गया, ओके, और माइटोकॉन्ड्रिया और किसका, क्लोरोप्लास्ट का भी डुप्लीकेशन आपका, ये माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट का जी टू में होता है, याद रखेंगे। और जो भी प्रोटीन वोटीन बच जाते हैं बाद में, ठीक है, वो जी टू में हो जाते हैं with the mitochondria and chloroplast का डुप्लीकेशन, याद रखेंगे। यस डीएनए पॉलीमरेज जी वन में सिंथेसिस होगा, यस में काम करेगा। सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन और क्या होगा, डीएनए का सिंथेसिस आपका यस फेज में होता है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, which are the following enzyme in bacteria are responsible for restriction the growth of virus. तो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज होता है। कभी-कभी क्या होता है, अगर कोई भी वायरस बैक्टीरिया के ऊपर अटैक करता है, अपना जीनोम बैक्टीरिया के अंदर डालता है, तो बैक्टीरिया क्या करेगा, या तो उसे डायरेक्ट कट कर दे, कट कर देगा with the help of restriction endonuclease, या वो क्या करेगा उस पर मेथिल ग्रुप ऐड कर देगा मेथाइलेज एंजाइम के द्वारा, तो वो वायरल डीएनए हैक नहीं कर पाएगा बैक्टीरियल सेल को। ओके, ये तो हम चालाक थे इंसान लोग कि रिस्ट्रिक्शन एंजाइम का यूज हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में करने लगे, लेकिन इसका नॉर्मल फंक्शन था कि अगर वायरस बैक्टीरिया के ऊपर अटैक कर रहा है तो उस अटैक से वो बैक्टीरिया अपने आप को बचा सके। चलिए अगला क्वेश्चन है, in lichen the majority of mycobiont are. तो माइकोबियंट यानी फंगल पार्ट जो होता है वो एस्कोमाइकोटिना होता है। आप बताएंगे आपका फाइकोबियंट पार्ट कौन सा होता है, क्लोरोफाइसी या साइनोफाइसी? ऑप्शन दे दिया, कमेंट सेक्शन में ज़रूर आप कमेंट करें। अगला क्वेश्चन है, after fertilization zygote obtain all its plastid and mitochondria genome from the maternal parent, this is also named as. तो मैंने माइटोकॉन्ड्रियल इनहेरिटेंस के ऊपर वीडियो भी बना रखा है, क्वेश्चन भी, क्वेश्चन भी सॉल्व करा रखा है, तो आप वो देख सकते हैं। इसको हम maternal inheritance, extra chromosomal inheritance या मैटरनल इफेक्ट बोलते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है, which are the following represent haploid structure in Pinus. तो मैंने अभी ऊपर ही बताया कि जो आपका एंजियोस्पर्म में एंडोस्पर्म होता है वो ट्रिप्लॉइड होता है, लेकिन जिम्नोस्पर्म में जो एंडोस्पर्म होता है वो मेगास्पोर से डायरेक्ट डेवलप होता है, तो वो क्या होता है, हैप्लॉइड होता है। ओके, समझ रहे हैं आप ना कि जिम्नोस्पर्म में जो आपका एंडोस्पर्म है वो मेगास्पोर से डायरेक्ट डेवलप हो जा रहा है, तो वो एन है, हैप्लॉइड है। Okay, sensor mechanism of seed dispersal found in. तो सेंसर मैकेनिज्म मतलब लाइट पड़ा वो ब्रस्ट हो गया, सेंसर सेंस करके ब्रस्ट हो जा रहा है, तो आर्जीमोन हो गया। आर्जीमोन मैक्सिकाना, वो पीली कतीली जहाँ पे मिल्की लैटेक्स मिलता है ना, क-, किस फैमिली से बिलोंग करता है, पापावेरेसी से, ठीक है, तो आर्जीमोन मैक्सिकाना। ओके, चलिए आगे चलते हैं। The fungus which grow on dung, dung पे ग्रो करने वाले फंगस को हम कैप्रोफिलस बोलते हैं, लाइक पीलोबोलस हो गया, ठीक है, और एस्को, एस्कोबोलस हो गया, ठीक है, पीलोबोलस, आ, या एस्कोबोलस, ये सब क्या है आपके, ये डंग पे ग्रो करने वाले फंजाई है। अगला क्वेश्चन है, in alpine region, alpine region का मतलब वो रीजन होता है जहाँ पे बर्फ़ ही बर्फ़ होता है, ठीक है, ज़मीन नहीं होता वहाँ पे बर्फ़ ही बर्फ़ होता है, लाइक टुंड्रा ये सब हो गया, तो अल्पाइन रीजन बोलते हैं। Red snow is caused by which of the following organism, तो रेड स्नो कॉज होता है क्लेमाइडोमोनास निवेलिस के द्वारा, तो याद रखेंगे। बटरकोस्पर्म में जो red algae but not red in colour, वो ब्लूइश ग्रीन होता है। कोंड्रस क्रिप्सस ये भी एक रेड एल्गी है जिससे कैरागिनिन निकाला जाता है। ट्राइकोडेस्मा मिरिथ्रियम ब्लू ग्रीन एल्गी है जो रेड सी काज कर देता है। याद रखेंगे ये सब क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं। ओके,
स्यूडोइलेटर ये मैं बता चुका हूँ, स्यूडोइलेटर स्पाइरल थिकनिंग जो होगा वो एब्सेंट रहेगा। ये कहाँ पर होता है? एंथोसिरास में होता है। ये बताइए क्वेश्चन, एंथोसिरास के थैलस में कौन सा ब्लू ग्रीन एल्गी रहता है? अगला क्वेश्चन है, bryophyte can be separated from the algae because. तो ब्रायोफाइट और एल्गी अलग-अलग ऐसे है कि एल्गी का जो, अ, सेक्स ऑर्गन्स होते हैं लाइक एंथ्रीडियम और आर्किगोनियम, उसके ऊपर क्या होता है, जै-, स्टेराइल जैकेट लेयर एब्सेंट होता है, कारा में बस प्रेजेंट होता है। लेकिन हर एक ब्रायोफाइटा के जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं लाइक एंथ्रीडियम आर्किगोनियम, उसके बाहर स्टेराइल जैकेट लेयर का कवरिंग होता है, इसके आधार पे वो सेपरेट किया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, the resin duct of Pinus stem. तो पाइनस का स्टेम का जो होता है वो साइजोजिनस कैविटी होते हैं, मतलब इंटरसेलुलर स्पेस के द्वारा जो कैविटी बनती है वो आपका साइजोजिनस कैविटी होती है। और ऐसी कैविटी जो break that of the cell से बनती है वो क्या होता है, लाइसोजिनस कैविटी, रूटेसी फैमिली में मिलता है। ओके, तो आप हर चीज़ों को समझते चलेंगे तो आपके लिए एग्जाम में हेल्पफुल होगा। ओके, अगला क्वेश्चन है, which of the following pteridophytes show secondary growth. तो कभी-कभी ऐसा होता है कि जो आपका कैम्बियल सेल होता है, कैम्बियल लेयर, कुछ कैम्बियम तो आपका एब्सेंट होता है टेरिडोफाइट में, लेकिन कुछ ऐसे सेल्स होते हैं लाइक इंडोडर्मी से सबके, वो कभी-कभी डिवाइड करने लगते हैं लग-, अपने आप ही आइसोइड्स में, तो वो सेकेंडरी ग्रोथ शो करता है। Cambium is absent exception so secondary growth, तो वही मैं बताया आपको। अगला क्वेश्चन है, a gymnosperm leaf carries 16 chromosome, what will be number of chromosome in endosperm. तो लीफ जो है आपका जिम्नोस्पर्म का डिप्लॉयड है, डिप्लॉयड यानी टू एन, और इंडोस्पर्म जो है वो आपका होता है हैप्लॉयड यानी कि 8 होगा। ओके, अगला क्वेश्चन है, the enzyme responsible for reduction of molecular nitrogen to ammonia in a legume plant is. तो लेग्यूम प्लांट में मॉलिक्यूलर नाइट्रोजन को अमोनिया में फिक्स करने वाला जो होता है नाइट्रोजिनेज होता है, ठीक है। ये ऑक्सीजन सेंसिटिव होता है, लेग्यूमोग्लोबिन यहाँ पे हेल्प करता है। Help in respiration in bacteria. तो बैक्टीरिया में जो रेस्पिरेशन होता है, माइटोकॉन्ड्रिया देखिए एब्सेंट होता है बैक्टीरिया में, तो जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है बैक्टीरिया के अंदर ना, वो अंदर की ओर एक्सटेंशन उसका हो जाता है और वहाँ पे मीजोसोम बनता है, ठीक है। और वही मीजोसोम हेल्प करता है रेस्पिरेशन में, यानी यहाँ मीजोसोम तो है नहीं तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन आप लगा देंगे। जाइमेज एंजाइम डिस्कवर्ड बाई, तो जाइमेज जो एंजाइम है वो डिस्कवर्ड किए थे बुचनर ने, ठीक है। इन्वर्टेज एंजाइम डिस्कवर्ड किए थे सुमनर ने। देखिए zymase Buchner, invertase Sumner, okay, याद कर लेंगे ये सब। Little leaf of brinjal caused by mycoplasma, little leaf of brinjal caused by mycoplasma, but little leaf of papaya caused by virus. क्या बोला मैं? लिटिल लीफ ऑफ ब्रिंजल जो होता है वो माइकोप्लाज्मा काज करता है, लेकिन लिटिल लीफ ऑफ
पपाया रहे तो वो होगा वायरस। अगर ऐसे रहे little leaf disease caused by which element, अगर एलिमेंट पूछे आपसे तो लिटिल लीफ डिजीज आपका जिंक काज करता है। क्या काज करता है? जिंक। जिंक से एक और रोग होता है जो कि होता है खैरा डिजीज। अब धान में खैरा डिजीज। ओके, आगे चलते हैं। Each stamen of inflorescence represent a male flower. तो ये ईच स्टेमन देखिए साइथियम में होता है ऐसा, एक फीमेल होती है, बहुत सारे मेल होते हैं, तो ये साइथियम का करेक्टरिस्टिक है। सिंपल सा question. The first stable product from after C O two fixation in C four plant. तो सी फोर प्लांट में क्या होता है आपका, सबसे पहले बंडल सीड सेल, फिर मीजोफिल सेल। तो सबसे पहले सी ओ टू आया, पी ई पी फास्फोइनॉल पायरुवेट से बाइंड किया, ओ ए बनाया, फिर मैलिक एसिड बना, वो वो आया आपका दूसरे सेल में, वहाँ पे क्या हुआ, मैलिक सेल से डीकार्बोक्सिलेशन हुआ, सी ओ टू चला गया केल्विन साइकिल में, फिर आपका पी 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 आया, पी पी फिर सीधा आया, सी ओ टू को पकड़ के ऐसे साइकिल चल रहा है। सबसे पहले ऑक्सैलोएसिटिक एसिड बनता है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, अब बैक्टीरियोफेज कंसिस्ट ऑफ, तो बैक्टीरियोफेज प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड को कंसिस्ट किए होते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है। Which one of the following acid is derivative of carotenoids. तो देखिए indole three acetic acid I A A tryptophan से बनता है, जिब्रेलिक एसिड आपका टर्पिनॉइड से बन रहा है, ठीक है। आई बी ए भी आपका ट्रिप्टोफैन से बनता है, एब्सिसिक एसिड जो होता है वो कैरोटिनॉइड से बनता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, autonomously replicating close circular extra chromosomal DNA of bacteria known as plasmid बोलते हैं भाई। प्लाज्मिड का क्या क्या काम है पता है ना, ड्रग के प्रति रेजिस्टेंस देता है, ठीक है, बहुत चीज़ होता है। Single stranded DNA found in, तो वो किसमें किसमें मिलता है, कोलीफेज या five into one seventy four हो गया, एम थर्टीन हो गया, तो इन सब में आपका सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए मिलता है। देखिए यहाँ पे लिखा भी है M thirteen five into one seventy four. Okay, sago is obtained from, तो साइगो कहाँ से मिलता है, साइकस रिवोल्यूटा से मिलता है ना। ओके, जिंको से क्या मिलता है आप बताइए। चलिए, a mutation that change a base pair in gene in such a way that the altered codon specify the same amino acid is called. तो देखिए सम सेम मतलब ओबल हाइपोथेसिस है ना, लास्ट अगर बेस को हम चेंज कर देते हैं तब भी हमारा अमीनो एसिड को वो सेम ही अमीनो एसिड को कोड करता है। तो ऐसे म्यूटेशन को जब सेम अमीनो एसिड को कोड किया जा रहा है तो उसे हम क्या बोलते हैं, साइलेंट म्यूटेशन बोलते हैं। मिस सेंस में क्या होता है, कभी-कभी ऐसा होता है कि जैसे एक, एक बेस पेयर डिलीट हो गया या शिफ्ट हो गया तो वो दूसरे अमीनो एसिड को कोड करने लगता है, तो इसे मिससेंस। नॉनसेंस किसे बोलते हैं, जब हमारा चेन टर्मिनेट कर जाता है, वहाँ पे स्टॉप कोडान आ जाते हैं चेंज के दौरान। ओके, अगला क्वेश्चन है, an anticodon of tRNA recognize more than one codon of mRNA, this is due to degeneracy of genetic code होता है, ठीक है, इसके वजह से होता है क्योंकि डीजनरेट होते हैं ना, एक, एक अमीनो एसिड डीजनरेसी का मतलब यही होता है कि एक अमीनो एसिड को कई सारे कोड कोड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है the exact sequence of cell organelle in C two cycle photo respiration में सबसे पहले क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम, माइटोकॉन्ड्रिया। यहाँ पे कैसे कहाँ ये याद रखेंगे किस सेल ऑर्गेनेल में ग्लाइसिन बन रहा है, किसमें सेरीन बन रहा है, कहाँ पे H two A two react कर रहा है, कहाँ पे एन एच थ्री रिलीज हो रहा है। ओके, अगला क्वेश्चन है principal form of carbohydrate that is translocated through the phloem. तो आप ये याद रखेंगे कि कार्बन का फिक्सेशन किस फॉर्म में होता है, उसका ट्रांसलोकेशन किस फॉर्म में होता है एंड उसका स्टोरेज किस फॉर्म में होता है। स्टोरेज होता है फ्रक्टोज के फॉर्म में, ट्रांसलोकेशन होता है आपका सुक्रोज के फॉर्म में और स्टार्च के फॉर्म में क्या होता है, synthesis. Okay, fastest dividing cell जो होता है आपका कैलस होता है, सबको पता है। कैलस क्या होता है, अनडिफरेंशिएटेड मास ऑफ सेल, जहाँ पे लीफ शूट रूट का डिफरेंशिएशन नहीं होता है। ओके, टिश्यू कल्चर में which of the following is a heterosporous fern. Fern तो आप फर्न पढ़ेंगे लाइक टेरिडोफाइटा पढ़ेंगे तो वहाँ पे हेट्रो स्पोरस का मतलब स्पोर, हेट्रो मतलब डिफरेंट टाइप के स्पोर। तो आपको वहाँ पे दो तरह के फर्न या टेरिडोफाइट देखने को मिलेंगे, लाइक होमोस्पोरस जहाँ पे स्पोर दोनों सब एक समान होंगे, हेट्रो मतलब दो तरह का, माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर होंगे। तो आपका विच ऑफ, देखिए यहाँ पे आपका सिलेजिनेला और मार्सिलिया दोनों आंसर होगा, दोनों में हेट्रोस्पोरस होता है। ओके, तो ए एंड डी दोनों करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है what is true for Pinus. तो पाइनस साइकस का वुड पढ़ेंगे तो पाइनस का जो वुड होता है वो पिक्नोजाइलिक होता है और वहाँ पे इक्टोमाइकोराइजा मिलता है। हम्म, और साइकस का कैसा होता है वुड, वो माइनोजाइलिक होता है। ओके, और type of inflorescence found in maize and banana. तो मेज एंड बनाना में स्पैडिक्स इन्फ्लोरेसेंस होता है, उसकी स्पैथी घेरी होती है, ठीक है, स्पैथी कवर किए होती है और वो स्पैडिक्स इन्फ्लोरेसेंस होता है। ये सब चीज़ें थोड़ा याद कर लेंगे। लाइक कैटकिन कहाँ पे होता है, मलबेरी में। कोरिम कहाँ पे होता है, कॉलीफ्लावर गोभी में। स्पाइक कहाँ पे होता है, अमरंथस ये सब में होता है। देखिए मुझे याद है ना, थोड़ा सा मेहनत करेंगे आपको भी याद हो जाएगा। हम्म, चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं। For a synthesis of glucose molecule number of ATP required in C three cycle. तो सी थ्री साइकिल में कितने नंबर चाहिए, सिक्स बार चलेगा तब एक, एक सी, एक ग्लूकोज का सिंथेसिस होगा, तो वो एक बार में कितना लगेगा आपका, तीन एटीपी लगेगा और तीन एटीपी लगेगा। ओके, सी थ्री में तीन और इसमें कितना लगेगा वही आप डिवाइड कर देंगे। तो छः साइकिल चलाने के लिए सी थ्री में कितना लगेगा आपका, अट्ठारह एटीपी लगेगा, यहाँ पे तीस एटीपी लगेगा। ओके, ज़्यादा कॉन्सेप्ट मत लगाइए, मैं क्या कर रहा हूँ, सी थ्री में एक ग्लूकोज को सिंथेसिस करने के लिए अट्ठारह एटीपी बारह N A D P H two लगता है, लेकिन सी फोर में क्या होता है, एक्स्ट्रा एटीपी लगते हैं, तो वो तीस एटीपी हो जाता है। ओके, अगला क्वेश्चन है mutation that that involve in change of single nucleotide after code. ये मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ, मिससेंस म्यूटेशन होगा।
प्रोटेंड्री क्या होता है, मतलब एंथर मैच्योर पहले होता है और स्टिग्मा मैच्योर बाद में होता है, ठीक है। प्रोटोगाइनी में क्या होगा, देखिए प्रोटो मतलब पहले, एंड्री मतलब एंड्रस माने मेल, मतलब मेल पहले मैच्योर देन फीमेल, गाइ प्रोटोगाइनी मतलब female mature early than male, okay. Dichogamy क्या होता है, ये सब डिकोगैमी क्यों यहाँ पे, डिकोगैमी जैसे कि वही डिफरेंट डिफरेंट टाइप, डिकोगैमी का ही तो टाइप है प्रोटोगाइन, प्रोटोएंड्री एंड प्रोटोगाइनी, ठीक है। Dichogamy is the phenomena where the male and female part of flower mature at the different time, okay. अगला क्वेश्चन है, the R N A world hypothesis has been put forwarded to explain the origin of life after the discovery of. तो देखिए आर एन ए वर्ल्ड हाइपोथेसिस, ठीक है, गिलर्ट, गिलबर्ट ने दिया था, ओके। तो और केज थे, ठीक है, केज अल्टमान ये सब के बारे में पढ़ेंगे। तो उन्होंने राइबोजाइम की डिस्कवरी कर लिया और उन्होंने बताया था कि जो प्रीमोर्डियल सूप था वहाँ पे सबसे पहले जो बना था वहाँ पे राइबोजाइम ही एज ए एक्टिवेटर की तरह काम करता था। तो ए आर एन ए ही मॉलिक्यूल था जो सब एंजाइम जो है प्रोटीनेशियस नेचर के, लेकिन राइबोजाइम हो गया, ये आर एन ए नेचर का है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, which of the following is caprophilous fungus हो चुका है, एस्कोबोलस मैंने बताया था। पालीपोरस लकड़ी के ऊपर ग्रो करता है। कप फंजाई कहाँ से बिलोंग करता है, एस्कोमाइकोटिना से। पेजाइजेल्स हो गया, ठीक है। सैक कप फंजाई को हम क्या बोलते हैं, कप फंजाई जैसे पेजाइजेल्स होता है, इसको सैक फंजाई एस्कोमाइकोटिना। क्लब फंजाई क्या होगा, वो बेसिडियोमाइकोटिना होगा, ठीक है। ये सब चीज़ें हैं। A stable population is deficieted by the below the hypothetical age pyramid. ये क्या होगा आपका, ये देखिए अर्न शेप नहीं होगा, ये आपका होगा बेल शेप्ड पिरामिड, ठीक है। कैसा होगा, ए आंसर होगा, ठीक है। तब बेल शेप्ड में स्टेबल होता है, ठीक है, स्टेबल। चलिए अगला चलते हैं। Four region are commonly recognized in developed root, the root cap, the zone of cell division, the zone of elongation and zone of maturation. Root hair कहाँ पे होता है भाई, जोन ऑफ मैच्योरेशन में रूट हेयर होता है। आप गूगल पे फोटो देख सकते हैं जाके, ऐसे रूट का स्ट्रक्चर डालेंगे तो आ जाएगा। बेंथम होकर ने क्लासिफिकेशन कहाँ पे दिया था, थ्री वॉल्यूम में दिया था, जेनेरा प्लांटेरम में 97,205 स्पीसीज का, ठीक है, 202 फैमिली में किया था। देखिए यहाँ पे दिया भी है, जेनरा भी दिया है, okay. Inulin occur in the root of, inulin जो है वो पॉलीमर है फ्रक्टोज का। किसका पॉलीमर है, फ्रक्टोज का, तो कि डहेलिया मिलता है। आप ये सब चीज़ें याद कर लेंगे। फ्रक्टोज का पॉलीमर इलुनिन, इलुनिन, इनुलिन में कौन सा बॉन्डिंग होता है आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे।
अगला क्वेश्चन है modified endodermal cell in the stem of Selaginella referred है। तो सिलेजिनेला में आप इंडोडर्मल का स्ट्रक्चर देखेंगे जहाँ पर वेस्कुलर बंडल होता है वो ट्रेबेकुलेट होता है। ट्रेबेकुलेट मतलब कि ऐसे धागे लाइक स्ट्रक्चर होता है वहाँ पे जहाँ पे वेस्कुलर बंडल होता है। अब म्यूटेशन दैट, ये तो क्वेश्चन रिपीट है, मैंने बताया साइलेंट, ठीक है। अभी ये देखिए प्रैक्टिस वाला टेस्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा हमने किया है कि रिपीट हो जाए ताकि आप सबको थोड़ा अच्छा लगे। अभी हमने अपना पेड Mock Test चालू किया, अभी एलगी का होगा अगले संडे को। अगर आप ज्वाइन करना चाहते तो बताया गया है जैसे ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप फॉर्म भर के ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है the production of a large number of genetically similar plant through the plant tissue culture is called. तो उसे माइक्रो प्रोपोगेशन बोलते हैं। कैलस बनाया, कैलस को अलग अलग ट्यूब में ट्रांसफर कर दिया, उससे नए नए एक जैसे प्लांट बन जाते हैं, micro propagation. Storage product in Batrachospermum, red algae है भाई, रेड एल्गी में फ्लोरिडियन स्टार्च होता है, ग्रीन एल्गी में क्या होता है, स्टार्च होता है, ठीक है। और साइनोफाइसी में साइनोफाइसियन स्टार्च होता है, ऐसे करके। अगला क्वेश्चन है principal form of carbohydrate translocated, ये हो गया क्वेश्चन रिपीट है, सुक्रोज होता है। During sexual reproduction in cypress, देखिए साइप्रस में बोल रहा है कि 100 ग्रेन बनाने के लिए, 100 जाइगोट बनाने के कितने मियोटिक डिवीजन की जरूरत पड़ेगी। तो देखिए आपको पता है मेगा गैमेटोजेनेसिस में 3 डीजनरेट हो जाते हैं, एक ही फीमेल गैमेट बचता है। ऐसे ही स-, आपका नॉर्मल अगर प्लांट रहे एंजियोस्पर्म का, तो साइप्रस, साइप्रस छोड़ के कोई और रहे, साइप्रेसी को छोड़ के, तो उसमें क्या होगा, 4 माइक्रोस्पोर बनेंगे एक बार में। तो ऐसे 125 आपका आंसर आता। लेकिन साइप्रेसी में भी डीजनरेट 3 हो जाते हैं, एक ही माइक्रोस्पोर काम करता है, तो वहाँ पे 100 चाहिए, यहाँ पे भी 100 चाहिए, तो 200 हो जाएगा। ओके, अगला question, the most common encapsulation gel matrix for development of artificial seed. तो सोमैटिक एम्ब्रियोजेनेसिस, जैसे सोमैटिक एम्ब्रियो को क्या करते हैं, सोडियम एल्जिनेट से कवर कर देते हैं और वो बन जाता है आपका आर्टिफिशियल सीड। ठीक है, सोमैटिक एम्ब्रियो का मतलब समझ रहे हैं, ऐसा एम्ब्रियो जो सेक्सुअली डेवलप नहीं हो रहा है उसको असेक्सुअल टेक्निक से डेवलप किया जा रहा है और उसको कवर कर दिया जा रहा है सोडियम एल्जिनेट से। अगला क्वेश्चन है स्यूडोइलेटर, ये हो चुका है, एंथोसिरास था। हेलोबियल इंडोस्पर्म, ठीक है, तो वो किस में मिलता है, मोनोकॉट में मिलता है। ठीक है, याद कर लेंगे हेलोबियल कहाँ पे होता है, मोनोकॉट में। सागो वाला क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। सिंजेनेसिस सिस्टम कहाँ पे होता है, जहाँ पे क्या होता है आपका, ये एस्टेरेसी में होता है, जहाँ पे आपका एंथर जो होता है एक दूसरे से फ्री होता है, फिलामेंट फ्यूज होता है। और आपका सिनेंड्रस कहाँ पे होता है, वो होता है कुकुरबिटेसी में, जहाँ एंथर और फिलामेंट दोनों फ्यूज होते हैं। हम्म, अब mechanism that can cause gene move to one linkage group to another linkage group, तो इसे ट्रांसलोकेशन बोलते हैं। एक्चुअली क्रॉसिंग ओवर हो गया है लेकिन ये गलत है, ट्रांसलोकेशन होगा इसका आंसर। क्या होगा? Translocation. Formation of sporophyte from vegetative portion of prothallus without sexual fusion. तो देखिए फॉर्मेशन ऑफ स्पोरोफाइट, जहाँ पे स्पोरोफाइट बन रहा है without the fusion of gamete, तो उसे स्पोरोफाइट बने तो एपोगैमी, एपो मतलब गैमिट का, एपो मतलब नॉट, गैमी मतलब गैमिट का फ्यूजन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो without the gamete of fusion sporophyte form is the apogamy. अगर एपोस्पोरी रहेगा तो बिना स्पोर, स्पोरिक मियोसिस के गैमेटोफाइट बनेगा ना, तो वो होगा। The exact sequence of cell R C two cycle question repeat है, क्लोरोप्लास्ट पेरोक्सिसोम माइटोकॉन्ड्रिया होगा। The enzyme which build mRNA strand are complementary to DNA transcription unit. तो डीएनए से एमआरएनए बन रहा है वो क्या है आपका? आरएनए पॉलीमरेज है। हम्म, अगला क्वेश्चन है, मैच करना है। नैनोपोर जो है आपका डीएनए सीक्वेंसिंग में हेल्प करता है। नैनोपोर क्या होगा, गूगल पे आप सर्च करेंगे तो आपको फोटो मिल जाएगा। बीटा कैरोटीन जो है गोल्डन राइस बनाया जा रहा था, उसमें बीटा कैरोटीन का जीन डाल दिया गया, जिससे उसमें विटामिन ए का प्रोडक्शन बढ़ गया, जिससे नाइट ब्लाइंडनेस नहीं होता था। हम्म, ओके। हर्बिस बार जीन जो होता है, बार जीन किसी भी प्लांट में हम डाल देते हैं तो किसी भी हर्बिसाइड के लिए वो रेजिस्टेंस हो जाता है। फिग वार्ट मोज़ेक वायरस जो होता है, अगर कहीं भी अटैक कर देता है तो उसका ट्रांसक्रिप्शन लगातार होते रहता है, क्योंकि उसके पास कंस्टिट्यूटिव प्रमोटर होता है। पल्स यूजुअली लाइक कौन सा अमीनो एसिड पल्स में नहीं होता है, सिस्टीन एंड मेथियोनिन नहीं होता है। The first protein sequence by Frederick Sanger was, तो फ्रेडरिक सेंगर ने सबसे पहले किस प्रोटीन का सीक्वेंसिंग किया था, वो था आपका इंसुलिन। अगला क्वेश्चन है, एक मिनट, टर्शियरी स्ट्रक्चर क्वेश्चन था। Okay, tertiary structure of protein can be identified by, तो टर्शियरी स्ट्रक्चर जैसे मान लीजिए प्रोटीन को ले लिया, उसको थोड़ा सा चूरन करके उसको, उसको कूट लिया, ठीक है, फिर क्या किया, एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी डालेंगे तो उसका पूरा स्ट्रक्चर सही से दिख जाएगा। Extra, extra externally, extra axillary inflorescence found in the family, तो एक्स्ट्रा एक्सिलरी मतलब कि टिप पे नहीं रहेगा, बगल बगल थोड़ा रहेगा फ्लावर उसका, तो सोलेनेसी में होता है। मालवेसी में मोनोडेल्फस होता है, रूबिएसी में आपका देख लेंगे, कुकुरबिटेसी में क्या होता है, सिनेंड्रस होता है। The word gene propose by first time Johannsen 1907 में जीन शब्द दिए थे। ओके, अगला क्वेश्चन है, ओके एक minute, the endomembrane system does not involve, तो इंडोमेम्ब्रेन में गाल्जी बॉडी होता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है एंड लाइसोसोम होता है, ठीक है, तो ये इसमें से कोई भी नहीं होगा जो इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, who, who for the first time demonstrate that gene are located on the chromosome, तो जीन होता है क्रोमोसोम पे लोकेटेड होता है, ये सबसे पहले जीन मैपिंग करके मॉर्गन ने बताया था।
Carrot, radish, potato, sweet potato are modified form. Carrot क्या है आपका? स्टे, कैरोट, सॉरी हाँ, कैरोट आपका क्या है? रूट है। रेडिश भी क्या है? फ्यूजीफॉर्म रूट ही है। पोटैटो क्या है? स्टेम है। स्वीट पोटैटो रूट है। तो ये सब आपको मार्फोलॉजी पढ़ेंगे रूट का, तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। चलिए आगे के चलते हैं। Female gametophyte of typical dicot at the time of fertilization is, तो जो फीमेल गैमेटोफाइट होता है वो सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएट होता है। ओके, अगला क्वेश्चन है the most evolve group in dicot as per Engler and Prantl. तो एंगलर प्रांटल के हिसाब से वो है ही कोई भी क्लासिफिकेशन में। एस्टेरेसी जो है वो इसीलिए तो हर जगह एस्टेरेसी डोमिनेट कर रहा है क्योंकि उसमें अच्छे से फ्लावर है, इन्फ्लोरेसेंस है, हर चीज़। तो Asteraceae is the most advance group in the angiosperm. Okay, और मैग्नोलियासी हो गया, रेननकुलेसी हो गया, ये सब बे, बेसल एंजियोस्पर्म है। अगला क्वेश्चन है cellulose is form by the monomer of, तो सेलुलोज में बीटा वन फोर लिंकेज होता है डी ग्लूकोज में, याद कर लेंगे। अंबर क्या है? अंबर एक रेजिन है, फॉसिल है, ठीक है। अंबर जो मतलब अंबर समझ रहे हो, प्लांट में जब कभी-कभी चोट लग जाता है ना तो वो जो गोद की तरह निकलता है रेजिन, लाशे की तरह, तो उसे अंबर बोलते हैं, रेजिन वही है। अगला क्वेश्चन, ओके हंड्रेड क्वेश्चन खत्म। ओके, तो यहाँ पे हमने Botany basics test number one को देख लिया है। ऐसे क्वेश्चन थे, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन मैंने रखे थे ताकि आप सब देख सके कि अभी आपका प्रिपरेशन लेवल क्या है और आपको MSc entrance के लिए कितना मेहनत करना है। ठीक है, तो आपने देख लिया है और टेस्ट सीरीज हमारा चल रहा है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ईजिली ज्वाइन कर ले। और हाँ, अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे हम ऐसे वीडियो आपको देते रहेंगे। ओके, चलता हूँ मैं, मिलूंगा आपसे किसी और नेक्स्ट वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। Thank you for watching this video.